हेलो दोस्तों, मैं हूं raj yadav और एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है smart cg update में। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग देखेंगे एक सौ बयासी पदों पर भर्ती विज्ञापन जारी हो चुका है, जिसकी सूचना मैंने पहले भी आप लोगों को दिया हुआ था। आज फाइनली जो है इसका ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट हो चुका है। आज से इसमें आप लोग ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे। तो किसके लिए है ये vacancy, कौन-कौन इसके लिए जो है एलिजिबल होगा, पूरी जानकारी इस वीडियो में हम लोग देखेंगे। क्या योग्यता रहने वाली है, आयु क्या रहने वाली है, एज लिमिट क्या रहने वाली है, इसके अलावा भर्ती की प्रक्रिया क्या होगी, इसके बारे में कंप्लीट, अ, जो है इस वीडियो में हम लोग पूरी जानकारी देखेंगे ऑफिशियल जो नोटिफिकेशन है उसके हिसाब से। तो बने रहिएगा वीडियो पर, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को अभी से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर लेटेस्ट vacancy की लेटेस्ट जानकारी बिल्कुल लेटेस्ट टाइम पर आप लोगों को मिलती रहती है। बगल वाले बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, ऑल पर सेट कर दीजिएगा, ताकि जब भी मैं वीडियोस अपलोड करूं तो आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं। दोस्तों अगर आप Chhattisgarh Patwari की बेस्ट तैयारी करना चाहते हैं तो चक्षु प्रकाशन आप लोगों के लिए लाया है स्टडी गाइड, जहां पर आपको Chhattisgarh Patwari के सिलेबस से रिलेटेड सारे study material एक ही जगह पर मिल जाएंगे। अगर बात करें इसके कंटेंट की, तो इस बुक में सबसे पहले आपको पिछले तीन साल के पटवारी के एग्जाम के सॉल्व पेपर मिल जाएंगे। इसके अलावा इसमें हर एक सब्जेक्ट को बिल्कुल बारीकी से कवर किया गया है, चाहे आप समसामयिकी की बात करें, चाहे कंप्यूटर की, चाहे जनरल English, Hindi, मैथमेटिक्स। इसके अलावा सामान्य मानसिक योग्यता है, सामान्य ज्ञान है और छत्तीसगढ़ को इसमें कवर किया गया है। आप इस बुक को घर बैठे पा सकते हैं। इस बुक को आप FLIPKART, AMAZON और स्नैपडील की मदद से ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं। इस कंप्लीट स्टडी बुक के साथ साथ आप चक्षु प्रकाशन की Chhattisgarh Patwari के प्रैक्टिस सेट्स भी ले सकते हैं, जिसकी मदद से आप अपनी तैयारियों को और भी अच्छे से कर सकते हैं। तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बुक की लिंक मिल जाएगी, जिसको क्लिक करके आप डायरेक्ट इस बुक को ऑर्डर कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, यह है ऑफिशियल नोटिफिकेशन। विज्ञापन फाइनली जारी हो चुका है राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन छत्तीसगढ़ की ओर से। अब इस विज्ञापन में क्या कहा गया है कि राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अंतर्गत प्रदेश के शहरी शासकीय संस्थाओं में यू एच डब्ल्यू सी में पंद्रहवें वित्त आयोग की हेल्थ ग्रांट्स के अधीन चिकित्सा अधिकारी के रिक्त पदों पर भर्ती हेतु एम बी बी एस की उपाधि अथवा भारतीय चिकित्सा परिषद द्वारा मान्यता प्राप्त समकक्ष उपाधि धारक जो है अभ्यर्थियों से ऑनलाइन आवेदन विभागीय वेबसाइट पर जो है आवेदन किया जाता है। पच्चीस दो दो हज़ार बाईस से लेकर के पाँच तीन दो हज़ार बाईस तक शाम को पाँच बजे तक आमंत्रित किए जाते हैं। उपरोक्त पद जो है पंद्रहवें वित्त आयोग की हेल्थ ग्रांट्स के अधीन होगा। तो यहाँ पर जो है चिकित्सा अधिकारी के पदों पर ये जो vacancy है और ये जो है संविदा पोस्ट होगा, ठीक है, संविदा पदों पर ये जो है वे-, अ, भर्तियाँ होंगी और ऑनलाइन आवेदन इसके लिए मंगाए गए हैं। यहाँ पर पूरी लिस्ट दे सकते हैं कि भर्ती आ-, आरक्षण रोस्टर के अनुसार यहाँ किन कितने कितने पदों पर यहाँ पर जो है डिवाइड किया गया है। तो अनारक्षित में छिहत्तर पोस्ट हैं, अनुसूचित जाति में बाईस पोस्ट हैं, जनजाति में अ, अंठावन पोस्ट हैं और अन्य पिछड़ा वर्ग में छब्बीस यानी छब्बीस पोस्ट हैं। कुल मिलाकर के एक सौ बयासी पदों पर ये जो है भर्तियाँ हैं। और इसके अलावा महिलाओं के लिए और वो, अ, जो है निःशक्त जनों के लिए यहाँ पर आरक्षण अलग से दिया गया है, उसको भी आप लोग देख लेंगे अपने हिसाब से।
अब यहाँ पर देखते हैं चिकित्सा अधिकारी के शैक्षणिक अर्हता और वेतनमान। तो शैक्षणिक अर्हता क्या होनी चाहिए? एमबीबीएस की उपाधि अथवा भारतीय चिकित्सा परिषद द्वारा मान्यता प्राप्त समकक्ष उपाधि धारक, समकक्ष उपाधि में केवल एलोपैथी पद्धति की उपाधि मान्य होगी, तो एक तो ये रहना चाहिए। इसके अलावा सेवानिवृत्त चिकित्सा अधिकारियों को चयन में प्राथमिकता दी जाएगी। तत्पश्चात एसडीआरएफ किसी भी शासकीय संस्था पूर्व कार्य करने का अनुभव रखने वाले चिकित्सकों को प्राथमिकता दी जाएगी, यानी कि यहाँ पर अनुभव को प्राथमिकता दी जाएगी। संविदा मानदेय के अनुसार जो है एक मुश्त मानदेय यहाँ दिया जाएगा। डिफरेंशियल सैलरी पैकेज मैक्सिमम चौरासी हज़ार तीन सौ पचास से अंठावन हज़ार एक सौ। तो इस तरह से इसके अतिरिक्त किसी भी प्रकार का भत्ता सुविधा नहीं दिया जाएगा। इसके अलावा यहाँ दिया गया है कि छत्तीसगढ़ मेडिकल काउंसिल में जीवित पंजीयन रजिस्ट्रेशन होना अनिवार्य है। अन्य राज्यों के मेडिकल काउंसिल में पंजीकृत आवेदकों को छत्तीसगढ़ राज्य में सेवाएं देने की स्थिति में नियुक्ति पश्चात पंद्रह दिवस के भीतर छत्तीसगढ़ मेडिकल काउंसिल में पंजीयन कराना होगा। और यहाँ दिया गया है कि ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि के बाद जो है शैक्षणिक अर्हताओं की अन्य अर्हताओं के प्रमाण पत्र मान्य नहीं होंगे, यानी कि जब आप ऑनलाइन आवेदन करेंगे उससे पहले के सारे प्रमाण पत्र होने चाहिए। यहाँ दिया गया है वेबसाइट, देख लीजिए वेबसाइट यहाँ दिया गया है, ठीक है, वेबसाइट नोट कर लीजिएगा। डेट है पच्चीस से लेकर के, यानी आज से लेकर के पाँच मार्च तक आप लोग जो है इसके लिए फॉर्म भर पाएंगे। और यहाँ पर दिया गया है क्या क्या दस्तावेज अपलोड करना है, दसवीं की अंक सूची, जन्म प्रमाण पत्र, ठीक है, अंक सूची दसवीं की या जन्म प्रमाण पत्र। इसके अलावा एमबीबीएस की सभी वर्षों की अंक सूची, एमबीबीएस की डिग्री, स्थायी अस्थायी की प्रति, छत्तीसगढ़ अन्य राज्य मेडिकल काउंसिल में जीवित पंजीयन, स्थायी अस्थायी की प्रति यहाँ होना चाहिए, ठीक है, काउंसिल में जो जीवित पंजीयन है उसका, मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया में जीवित पंजीयन प्रमाण पत्र यदि लागू हो, छत्तीसगढ़ के निवासियों हेतु सक्षम अधिकारी द्वारा मूल निवास प्रमाण पत्र, सक्षम अधिकारी द्वारा स्थायी जाति प्रमाण पत्र, अनुभव प्रमाण पत्र, अनापत्ति प्रमाण पत्र, सेवानिवृत्त चिकित्सा अधिकारियों से सेवानिवृत्त प्रमाण पत्र। आयु सीमा देख सकते हैं एक जनवरी दो हज़ार बाईस की स्थिति में जो है इक्कीस वर्ष न्यूनतम और अधिकतम सत्तर वर्ष, सत्तर से अधिक नहीं होना चाहिए, और एक जनवरी दो हज़ार बाईस को आधार मानकर इसकी गणना की जाएगी। आवेदन शुल्क देख सकते हैं, अनुसूचित जाति जनजाति महिला विकलांग के लिए तीन सौ पच्चीस रुपये, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए छः सौ पचास और अनारक्षित वर्ग के लिए छः सौ पचास। इस तरह से यहाँ आवेदन शुल्क भी दिया गया है और बाकी पूरी जानकारी यहाँ नीचे दी गई है, ठीक है, किस तरह से आवेदन करना है। भर्ती एक बार नज़र जो है भर्ती प्रक्रिया में डाल लेते हैं, ठीक है। प्राप्त आवेदन पत्र एवं संलग्न दस्तावेज की जो है छटनी की जाएगी। दावा आपत्ति हेतु पात्र अपात्र अभ्यर्थियों की सूची पहले जारी की जाएगी एक बार दावा आपत्ति के लिए, फिर दावा आपत्ति के बाद सूचना एवं अन्य निर्देशों का प्रकाशन विभागीय वेबसाइट जो है इस पर किया जाएगा। समयानुसार इसके अवलोकन की जिम्मेदारी अभ्यर्थियों की होगी। अन्य किसी भी माध्यम से पृथक से कोई सूचना अभ्यर्थी को नहीं दी जाएगी। दावा आपत्ति प्रक्रिया के पश्चात किसी प्रकार के अतिरिक्त दस्तावेज स्वीकार नहीं किए जाएंगे। छत्तीसगढ़ का मूल निवासी प्रमाण पत्र न होने की स्थिति में अभ्यर्थी को आरक्षण का लाभ नहीं दिया जाएगा।
कुल विज्ञापित पदों की संख्या के तीन गुना अभ्यर्थियों की संवर्गवार आरक्षण मेरिट सूची जारी की जाएगी। अभ्यर्थियों का अंतिम चयन अनिवार्य शैक्षिक योग्यता एवं अनुभव के अंक के मेरिट के आधार पर किया जाएगा। ठीक है, तो जो शैक्षिक योग्यता दिया गया है उसके कुछ अंक दिए जाएंगे और अनुभव के भी अंक दिए जाएंगे। इस हिसाब से मेरिट तैयार की जाएगी। चयन के पश्चात निम्न दस्तावेज की मूल प्रति जो है उपस्थित होना अनिवार्य है। अभ्यर्थियों को मूल प्रति लेकर जो है उपस्थित होना अनिवार्य है। तो यहाँ से आप देख लेंगे कि जब चयन होगा तो चयन के पश्चात क्या क्या दस्तावेज आप लोगों को लेकर के उपस्थित होना है, तो यहाँ पर दिया गया है। और ये जो है पीडीएफ मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर दूंगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चयन की प्रक्रिया प्राप्तांक, यहाँ पर शैक्षणिक योग्यता के सभी वर्षों के प्राप्तांक के प्रतिशत का पचासी प्रतिशत दिया जाएगा। अनुभव के आधार पर दस पंद्रह अंक संबंधी पदों से संबंधित ही मान्य किए जाएंगे। ठीक है, इसके अलावा प्रत्येक वर्ष हेतु जो है कार्यरत अभ्यर्थियों को जो है अनुभव के लिए प्रत्येक वर्ष के लिए तीन अंक और अधिकतम पंद्रह अंक दिए जाएंगे। प्रत्येक वर्ष हेतु दो अंक, अधिकतम दस अंक अन्य अभ्यर्थियों को। अनुभव प्रमाण पत्र आवेदित पद से संबंधित हो, ठीक है, जिस पद के लिए आप आवेदन कर रहे हैं उससे संबंधित ही अनुभव प्रमाण पत्र होना चाहिए। अंतिम चयन सूची एमबीबीएस की उपाधि अथवा भारतीय चिकित्सा परिषद द्वारा मान्यता प्राप्त समकक्ष उपाधि धारक सेवानिवृत्त चिकित्सा अधिकारियों को प्रथम प्राथमिकता दिया जाएगा। ठीक है, सेवानिवृत्तों को जो है प्रथम प्राथमिकता दिया जाएगा। तत्पश्चात एसडीआरएफ किसी भी शासकीय संस्था में पूर्व में कार्य कर रहे अनुभव वालों को प्राथमिकता दी जाएगी। चयन सूची में छत्तीसगढ़ के अभ्यर्थियों के पश्चात ही अन्य राज्यों के अभ्यर्थियों को प्राथमिकता दी जाएगी और निवास प्रमाण पत्र अगर नहीं है तो आरक्षण का लाभ नहीं दिया जाएगा। तो इस तरह से आरक्षण के बारे में दिया हुआ है। ठीक है, इसको भी अवलोकन कर लेंगे। बाकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगी। प्रतीक्षा सूची, भर्ती से संबंधित अन्य जो नियम है आप लोग पढ़ लीजिएगा वहाँ से जो है टेलीग्राम से। अब यहाँ पर रिक्तियों का विवरण मैं पहले ही आपको बता चुका हूँ, एक बार फिर से आप देख सकते हैं। बलौदा बाजार में तीन तीन, बस्तर में स्वीकृत और रिक्त पद, ठीक है, तो यहाँ पर रिक्त पद चार, बिलासपुर में चौदह, धमतरी में छः, इस तरह से, ठीक है, जांजगीर दुर्ग में सत्ताईस, जांजगीर चांपा में एक, इस तरह से पूरी यहाँ पर रिक्त पदों की जानकारी दी गई है। कुल मिलाकर के एक सौ बयासी पदों के लिए ये जो है भर्तियाँ हैं। तो इसको आप लोग एक बार देख लेंगे। और ये जो है कार्यवाही का डेट दिया गया है, विज्ञापन कब जारी होगा, पात्र पात्र की सूची, दावा आपत्ति प्राप्त करने की सूची, दावा आपत्ति का निराकरण का अंतिम सूची जो है चौदह मार्च को जो है आपको दिया जाएगा। नियुक्ति आदेश पंद्रह मार्च को मिल जाएगा आप लोग को। बहुत ही फटाफट इसका जो है नियुक्ति आदेश होगा और सारी जानकारी आप लोग देख लेंगे। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो लाइक और शेयर अपने दोस्तों तक जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।